आज हमारे इस्कुली सिक्षा विभागने सरकार ने बच्चों के भविस्व को ध्यान में रखते हुए अनेकों महिदपूर्ण फैसले किये हैं कक्षा दस्की परिक्षा हैं जो माद्मिक्षिक्षा मंडल लेता है उसके कई पेपर हो चुके थे जो सेस बचे पेपर है जो सेस बचे विसे हैं उनकी परिक्षा अब नहीं ली जाएगी जिन विस्व की परिक्षा हो चुकी है उन्हीं विस्व के अंक के आधार पर मेरिट लिस्ट घोसित की जाएगी और जो विशे वचे हैं उनके सामने केवल पास लिखा जाएगा बारवी की परिक्षा जो मादमुक्षिक्षा मंडल देता है पोर्ड की परिक्षा वो बच्चों के भविस्ट को ध्यान में रखते हुए अत्यंत महत्पूर्ण होती है बहुत महत्पूर्ण होती है उस परिक्षा के परिणाम बच्चों के भविस्थ की दिसा तै करते है इसलिए जरूरी है कि वो परिक्षा पूरी ली जाए उसलिए बारविकी परिक्षाओं के जो प्रिश्ण पत्र सेस रह गए थे अब उनकी परिक्षा दिनांग 8 जून 2020 से 16 जून 2020 के मत्य आयुजित की जाएगी सी बी एस सी के परिक्षा की तिथियां भी घोसित हो चुकी है हमारे बारविके बच्चों का भविस्थ प्रभावित ना हो इसलिए हमने ये परिक्षाओं लेने का फैसला किया है एक और महत्मून फैसला हमने किया है दिनांग 19 मार्च से प्रदेश में लागडाउन रहने के कारण और लागडाउन रहने की अबद ही तक सभी नीजी विद्धाले विद्धार्चों से केवल ट्यूसन फीस ले सकेंगे केवल ट्यूसन फीस क्योंकि इस अबद्धी के दौरान स्कून बंद रहे है ट्यूसन फीस जरूरी है ताकि वो विद्धाले चल सकें लेकिन इसकी अत्रिक्त किसी भी प्रकार का सुल्क इस अबद्धी के बीच लागडाउन के अबद्धी के बीच का बच्चों से नहीं लिया जाएगा चाहे वो स्पोर्ट्स का सुल्क हो लाइब्रेरी सुल्क हो बसों का हो किसी भी प्रकार का सुल्क जो ट्यूसन फीस के अलावा लगता था वो नहीं लिया जाएगा इसकूल खुले के बाद विद्धाले अपना फैसला करेंगे लेकिन इस अबर ही में कोई सुल्क है